अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे पुरानी दिल्ली की मशहूर रेसिपी तसला चिकन। अगर आप हल्के फुल्के Ingredients के साथ एकदम restaurantstyle कोई डिश बनाना चाहते हैं तो फिर ये तसला चिकन आपके लिए है। बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत आसानी से बनता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो तसला चिकन बनाने के लिए एक किलोग्राम हम चिकन को अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। अब इसमें वन एंड हाफ़ टी स्पून नमक डालेंगे या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं आप। एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून इसमें सफ़ेद दखनी मिर्च डालेंगे। ये काली मिर्च की ही तरह होती है, लेकिन ये सफ़ेद होती है। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। एक टीस्पून चाट मसाले का पाउडर डालेंगे और एक चौथाई टीस्पून इसमें जाएगा हल्दी का पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून garam masala का पाउडर और साथ में नींबू का रस डालेंगे। तो दो टीस्पून इसमें नींबू का रस जाएगा। हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे। छः से सात हरी मिर्च को मिक्सी में ज़रा सा पानी डालकर पीस लीजिएगा, बहुत कम पानी। वैसे तो जो तसला चिकन होता है, इसमें पीली मिर्च का इस्तेमाल होता है। जैसे कि लाल मिर्च होती है ना, उसी तरह से पीली मिर्च का पाउडर यूज़ होता है। लेकिन पीली मिर्च आसानी से हर जगह नहीं मिलती है। तो उसको हमने रिप्लेस किया है हरी मिर्च के पेस्ट से। लेकिन अगर आपके पास पीली मिर्च है तो फिर आप पीली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं, हरी मिर्च के पेस्ट को स्किप कर सकते हैं। एक टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे इसमें और सभी Ingredients को बहुत अच्छी तरह से मिला देंगे। जब तक मसाले चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो रहे हैं, आप मुझे बताइए, आप मुझे कौन से मुल्क और कौन से शहर से देख रहे हैं? आपके बारे में जानकर मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो सारे मसाले यहाँ पर चिकन में अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं। अब कम से कम इसको दो घंटे के लिए आपको मैरिनेशन के लिए रखना है। गर्मियाँ हैं तो फ्रिज में रख दीजिएगा और आजकल तो ठंडक है तो बाहर भी छोड़ सकते हैं काउंटर पर। इधर हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। एक बोल में एक कप fresh cream ले लेंगे। आपके पास fresh cream नहीं है तो फिर जो दूध के ऊपर जमी हुई मलाई होती है ना, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा कप इसमें दही डाल देंगे। ताज़ा दही है ना, बहुत खट्टा है और मीठा तो बिल्कुल भी नहीं है। एक चौथाई टीस्पून इसमें नमक डाल देंगे। ये सेंधा नमक है, काला नमक नहीं है तो कंफ्यूज मत होइएगा। सेंधा नमक नॉर्मल नमक की ही तरह होता है। अब इसमें डाल देंगे आधा टीस्पून चाट मसाले का पाउडर और एक चौथाई टीस्पून डाल देंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर। और बस इन सभी Ingredients को अच्छी तरह से मिला देंगे। तो ये हमारा एक क्रीमी सा मिक्सचर रेडी हो गया है, इसको रख देते हैं अभी एक साइड में। अब पैन ले लेंगे, उसमें तीन से चार टेबल स्पून तेल गरम करके जो हमने चिकन मैरिनेट किया है वो हमें इसमें डाल देना है। हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए इसको फ्राई कर लेंगे। आप देखेंगे फ्राई करते टाइम जो चिकन है वो काफ़ी पानी छोड़ देगा। इसी पानी के अंदर हम चिकन को गला लेंगे। तो चार पाँच मिनट फ्राई करने के बाद इसको ढक देंगे और लो फ्लेम पर इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए कुक करेंगे। बीच बीच में साइड्स को टर्न करते रहेगा, ऊपर नीचे करते रहेगा ताकि ये हर तरफ से अच्छी तरह से पक जाए।
तो तकरीबन 20 मिनट हो चुके हैं चिकन को पकते हुए और अब हमें गैस की फ्लेम को हाई करना है और इसमें जितना भी आपको एक्सेस पानी दिखाई दे रहा है हाई फ्लेम पर इसको ड्राई कर लेना है। इससे चिकन भुन भी जाता है और जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो भी ड्राई हो जाता है। तो इस तरह से हमें पानी को ड्राई कर लेना है और चिकन को भून लेना है। अक्सर ऐसा होता है वो जो ग्रेवी होती है वो ड्राई नहीं हो रही होती है तो आपको क्या करना है, उस ग्रेवी को एक बोल में निकाल लीजिएगा और उसका इस्तेमाल आप किसी भी ग्रेवी में, किसी भी करी में, ताहिरी वगैरह में कर सकते हैं। तो अभी तो हमारा चिकन अच्छी तरह फ्राई हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इसको थोड़ा सा ग्रिल कर लेना है। या तो आप इसको कोयले से स्मोक दे दें या फिर इस तरह के Grill net में रख कर आप इसको इस तरह से डायरेक्ट गैस फ्लेम पर स्मोकी फ्लेवर दे दें। बहुत ही ज़बरदस्त एकदम तंदूर वाला फ्लेवर आ जाता है इससे। तो अच्छे से इसको ग्रिल कर लीजिएगा, थोड़े से इसमें गोल्डन मार्क्स आ जाएं और ऊपर से हल्का हल्का सा बटर अप्लाई कर दीजिएगा, क्योंकि जब बटर चिकन के साथ जलता है तो बहुत अच्छी स्मोकी खुशबू देता है। तो इस तरह यहाँ पर हमारे चिकन में अच्छा सा कलर आ चुका है। अब हमें क्या करना है, एक पैन में one by four cup butter को गर्म कर लेना है। धीमी आंच पर इसको गर्म कीजिएगा, बटर जले नहीं इस बात का ध्यान रखना है, और लेकिन ये अच्छी तरह से गर्म हो जाए। तो यहाँ पर हमारा बटर अच्छी तरह गर्म हो चुका है, गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। और इधर अपना ग्रिल किया हुआ चिकन हमें एक तसले में ट्रांसफ़र कर देना है, क्योंकि ये Tasla Chicken है इसलिए मैं तसले का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन अगर आपके पास तसला नहीं है तो आप किसी भी नॉर्मल बोल के अंदर इसको सर्व कर सकते हैं। चिकन डालने के बाद हमने जो क्रीम तैयार करी है वो सारी क्रीम हमें इसमें इस तरह से पोर कर देनी है और इसी के साथ हमें इसमें गर्मा गर्म बटर पोर करना है। बटर को गर्म ज़रूर कीजिएगा लेकिन जलाइएगा नहीं, क्योंकि बटर बहुत जल्दी जलकर काला हो जाता है। तो सारा बटर हमने इसमें पोर कर दिया, ऊपर से हम इसमें chat masala स्प्रिंकल कर देंगे और बस हमारा बहुत ही ज़बरदस्त Tasla Chicken बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी बनकर ये रेडी होता है और बस खाकर इसको मज़ा आ जाता है, बहुत लाजवाब बनता है। आप सोच रहे होंगे कि क्रीम तो गर्म नहीं हुई, लेकिन आपको क्या करना है, एकदम गरम-गरम चिकन के पीसेस यूज़ करने हैं और बटर भी आपका एकदम गर्म होना चाहिए, तो क्रीम भी उसके साथ गर्म हो जाती है। लेकिन फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है ये ठंडा हो गया है तो आप बिल्कुल धीमी आंच पर इसको गर्म होने के लिए रख दें। इतना गर्म कर लें कि आपकी क्रीम जो है वो गर्म हो जाए और फिर आप इसको गर्मा गर्म सर्व कर लें। तंदूरी रोटी के साथ, कुलचे के साथ या फिर रुमाली रोटी के साथ आप इसको सर्व करिए, बहुत मज़े का लगता है। तो ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी और अपने फीडबैक्स मुझको लाजमी दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है मुझे हमेशा आपके फीडबैक्स का इंतज़ार रहता है। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।